आज हम आपके लिए लाए हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्टी Tomato soup बनाने की रेसिपी। हेलो दोस्तों, Ahuja's Recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए Tomato soup बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ तीन बड़े साइज़ के लाल टमाटर लिए हैं। सूप बनाने के लिए आप लाल ही टमाटर का यूज़ करें। अब टमाटर को हम बड़े-बड़े टुकड़ों में इस तरह से काट लेंगे तो इसके ऊपर का जो डंठल है वो हम निकाल देंगे और इसे कट कर लेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आप चाहें तो टमाटर को डायरेक्ट कुकर में बॉईल करके उसके बाद भी टमाटर सूप बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से टमाटर सूप का टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। तो आज मैं आपको बिल्कुल नया तरीका बताऊंगी Tomato soup बनाने का। सारे टमाटर कट हो चुके हैं। अब एक कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच बटर डालेंगे। बटर की जगह आप घी या तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर डालने से Tomato soup का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। गैस का फ्लेम हमें स्लो टू मीडियम ही रखना है और बटर को मेल्ट होने देना है। बटर मेल्ट हो जाए उसके बाद आधा चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा को हम कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं। उसके बाद हमने जो टमाटर कट करके रखे हैं उसे हम इसमें डालकर मिक्स कर लेंगे। टमाटर को हमें एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए थोड़ा सा सेक लेना है। इस तरह करने से Tomato soup का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। फिर एक चौथाई चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। अब ढककर हम इसे मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो बीच-बीच में हम इस तरह से इसे थोड़ा सा खोलकर मिक्स कर लेंगे। वापस हम ढककर इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। लगभग दो मिनट हो चुके हैं और टमाटर भी अब सॉफ्ट हो गए हैं। इसे हम खोलकर एक बार मिक्स कर लेंगे। फिर हम आधा इंच जितना अदरक का टुकड़ा एकदम बारीक कट करके डालेंगे। आप चाहें तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। और तीन से चार हम इसमें पुदीने के पत्ते डालेंगे। पुदीने से टमाटर सूप में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अब 250 से 300 एम एल जितना हम इसमें पानी डालेंगे, करीब एक कप जितना, और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। फिर ढककर हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। बीच-बीच में खोलकर हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इस तरह टमाटर सूप बनाने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, लेकिन ये टमाटर सूप बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है।
करीब तीन मिनट हो चुके हैं और हमने जो पानी डाला था वो सूख कर आधा भी हो चुका है। तो इसे हम एक बार मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। अगर आप इसे ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड कर रहे हैं तो ये गर्म होगा तो भी आप ब्लेंड कर सकते हैं। यदि आप इसे मिक्सचर जार में डालकर पीस रहे हैं तो इसे बिल्कुल ठंडा होने दें और उसके बाद ही पीसें। अगर आप इसे गरम में मिक्सचर जार में डालकर पीसेंगे तो ये ऊपर उड़ेगा। तो अब मैंने इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है। अब इस सूप को हम छान लेंगे। तो इस तरह की जूस या सूप छानने वाली जो छलनी है उसमें डालकर हम इसे छान लेंगे। स्टील की जगह आप प्लास्टिक की जो एकदम बारीक छेद वाली छलनी आती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं सूप छानने के लिए। सूप को मैंने अब छान लिया है। देखिए ये छानने के बाद कितना स्मूथ हो गया है। अभी ये सूप बनकर तैयार नहीं हुआ, इसे हमें थोड़ा सा और पकाना है। सूप अभी थोड़ा सा गाढ़ा है तो हम इसमें आधा कप जितना यानी कि 120 ml जितना पानी और डालेंगे। फिर आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, एक चौथाई चम्मच काला नमक और आधा चम्मच जितना काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। काली मिर्च की जगह आप सफ़ेद मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। यहाँ मैंने एक चम्मच जितना कॉर्नफ्लोर लिया है, उसमें हम एक दो चम्मच जितना पानी डालकर इसे मिक्स करके इसकी स्लरी बनाकर तैयार कर लेंगे। कॉर्नफ्लोर की स्लरी डालने से हमारा जो टमाटर का सूप है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। जब टमाटर सूप में उबाल आने लगे उसके बाद ही हम ये स्लरी डालेंगे। ये Tomato soup पीने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है, इसीलिए आप इसे अपने डाइट प्लान में भी शामिल कर सकते हैं। अब इसमें उबाल आने लगा है। गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम रखेंगे और उसके बाद हमने जो स्लरी बनाकर रखी थी उसे हम इसमें डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। कॉर्नफ्लोर स्लरी डालने के बाद हम टमाटर सूप को तीन से चार मिनट के लिए और पकाएंगे। फिर इसमें हम आधा चम्मच चीनी डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच जितना टोमेटो केचप। चीनी और टोमेटो केचप डालने से टमाटर का जो खट्टापन है वो भी बैलेंस हो जाता है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। Tomato soup को हमें ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा इस तरह का रखना है, क्योंकि Tomato soup अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत ज़्यादा पतला होगा तो भी पीने में अच्छा नहीं लगेगा।
यहाँ मैंने आपको जो माप बताया है वो एकदम परफेक्ट माप है Tomato soup बनाने के लिए। तीन चार मिनट हो चुके हैं और हमारा टमाटर सूप भी अब बनकर तैयार है। गर्मा गर्म Tomato soup को हम सर्व करेंगे। आप चाहें तो टमाटर सूप में ऊपर से थोड़ी सी क्रीम भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़े से टोस्ट के टुकड़े को स्क्वायर पीसेस में कट करके लिया है, उसे हम इसमें डाल देंगे। टोस्ट की जगह आप ब्रेड स्लाइस को स्क्वायर पीसेस में कट करके उसे फ्राई करके भी इसमें डाल सकते हैं। तो लीजिए, रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी Tomato soup बनकर तैयार है। आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सिलेक्ट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।